Hello दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? I hope आप सभी अच्छे होंगे। आज मैं आपके साथ किचन के कुछ छोटे छोटे टिप्स शेयर कर रही हूँ जो आपके रोज़मर्रा के काम को बेहद ही आसान बना देंगे और आपके समय और पैसे दोनों की बचत होगी। दोस्तों, आप मेरी वीडियो किस शहर, किस देश से देख रहे हैं मुझे कमेंट बॉक्स पर ज़रूर बताइएगा, जिससे मैं आपका शुक्रिया अदा कर सकूँ। और अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना ना भूलें। तो चलिए देखते हैं पहली यूज़फुल टिप। सबसे पहले हम एक कप या एक ग्लास नॉर्मल साइज़ का ले लेंगे, जो हम डेली घर में यूज़ करते हैं उस साइज़ का हम ले लेंगे। अब इसमें हमें डालना है हल्का गर्म पानी। पानी हमें ध्यान रख के डालना है, जितना गुनगुना पानी हम पीते हैं उतना ही गुनगुना पानी हमें इसमें डालना है। अब इसमें डाल देंगे वन फोर्थ चम्मच बेकिंग सोडा। इसको खाने वाला सोडा भी बोलते हैं और मीठा सोडा भी बोलते हैं। किसी भी जनरल स्टोर पर आसानी से मिल जाता है। और साथ ही में डाल देंगे नींबू का रस। कुछ लोगों को नींबू के रस से प्रॉब्लम होती है तो वे एक चौथाई टुकड़ा नींबू का ले सकते हैं। अब इन दोनों को हमें मिक्स कर लेना है। लीजिए, ये तैयार हो गया है। अब इसे एक एक घूंट बैठकर आराम से पीना है, एक साथ पूरा नहीं पीना है, थोड़ा थोड़ा सिप करके हमें पीना है। तो आप इसको पीजिए और धीरे धीरे करके पीजिएगा तो आप देखेंगे फटाफट किसी के शरीर में कहीं पर भी गैस की प्रॉब्लम होगी तो सारी प्रॉब्लम दूर हो जाएगी। और यकीन मानिए, जब तक ये पानी ख़त्म होगा तब तक आपको गैस से छुटकारा मिल जाएगा। पहले तो आपको समझ में नहीं आएगा, लेकिन एक बार आप इसे बनाकर ट्राई करिए, आपको रिजल्ट खुद ब खुद मिल जाएगा। फिर आप मुझे कमेंट करके बताइए कि आपको मेरी ये टिप कैसी लगी। तो चलिए देखते हैं दूसरी यूजफुल टिप। दोस्तों, दूसरी टिप हमारी इस तरह के कांच के ग्लास को लेकर है। इसके सारे पेयर टूट गए हैं और ये अकेला ही बचा है, तो हम इसका इस्तेमाल नहीं करते और ये पड़े पड़े गंदा होता रहता है। तो आज मैं इसका मल्टीपर्पज़ ऑर्गेनाइज़र बनाकर तैयार करूँगी, जो आपके किचन में, बच्चों के टेबल पर, आपके ड्रेसिंग टेबल के लिए काफ़ी उपयोगी रहेगा। तो इसके लिए मैंने एक सॉफ्ट रुमाल ले लेंगे। इसे बिना सिले, बिना चिपकाए, बिना कुछ किए हम बनाकर तैयार करेंगे। तो हम पहले ग्लास को रुमाल में लपेट लेंगे। तो मैंने इसे पलट लिया है क्योंकि ऊपर का हिस्सा कुछ फटा हुआ था, तो उसे हम अंदर कर देंगे। तो ग्लास को हम रुमाल में इस तरह से लपेट लेंगे। आप चाहें तो इसे सेफ्टी पिन से या सुई धागे से टक कर सकते हैं, मगर मैंने इसे टक नहीं किया है। देखिए, जो ऊपर का बचा हुआ हिस्सा था उसे मैंने ग्लास में डाल दिया। ये हमारा मल्टीपर्पज़ ऑर्गेनाइज़र बनकर तैयार हो गया है। ये हमारे किचन में बहुत ही काम आएगा और ये देखिए, देखने में कितना सुंदर लग रहा है। आप चाहे तो नीचे सुई धागा से टक कर सकते हैं या फिर फेविकोल से चिपका भी सकते हैं। तो मैं अपने किचन की कैंची, चाकू वगैरह को इसमें डाल दे रही हूँ। देखिए, ये देखने में कितना खूबसूरत लग रहा है। आप चाहें तो इसमें बच्चों की पेन या फिर कंघी, क्रीम वगैरह रख सकती हैं। मैं इसमें चम्मच फॉक डाल रही हूँ। इसे आप डाइनिंग टेबल पर इस तरह से भी रख सकते हैं। देखिए, देखने में कितना खूबसूरत लग रहा है और हमें कोई भी इसमें मेहनत नहीं करनी पड़ी। I hope आपको मेरी ये छोटी सी टिप पसंद आई होगी। तो देखते हैं दूसरी टिप। दूसरी टिप हमारी डस्टबिन को लेकर है। पहले मैं आपको बताती हूँ, जो हम गार्बेज बैग लगाते हैं वो गलत तरीके से लगाते हैं और हम लोग बैग उठाते हैं और इसे ऐसे ही डाल देते हैं और जब भी हम कचरा डालते हैं इसका बैग नीचे डस्टबिन में गिरता जाता है और डस्टबिन हमारी गंदी हो जाती है। तो लगाने का तरीका इस तरह से है जैसे मैं लगा रही हूँ। इस तरीके से जब आप अपने डस्टबिन में गार्बेज बैग लगाइएगा तो आप कितनी भी तेज़ से इसमें कूड़ा डालिए, इसमें कितना भी कुछ भी डालिए, कितनी भी तेज़ से फेंकिए, ये बिल्कुल भी गिरने वाला नहीं है। अब आप इसे जितना भी खोलिए बंद करिए, ये बिल्कुल भी गिरने वाला नहीं है। छोटी सी टिप है मगर बहुत ही काम की है। दूसरी टिप जो गर्मियों से गर्मियों में क्या होता है, हम एसेंशियल ऑयल यूज़ करते हैं, कोई परफ्यूम यूज़ करते हैं, तो आप यहाँ कुछ भी ना करिए।
लेकर है।
हम सभी के बाथिंग सोप तो आते ही हैं और वो काफ़ी खुशबूदार होते हैं और हम क्या करते हैं, उठाते हैं, साबुन निकालते हैं और साबुन को निकालकर हम रैपर को यूं ही फेंक देते हैं।
घर में।
तो इस पैकेट को फेंकने की बजाय आप इसको डस्टबिन के अंदर डाल दीजिए, गार्बेज बैग के नीचे। अब आप देखेंगे डस्टबिन जब भी खोलेंगे इसमें भीनी भीनी सी खुशबू आती रहेगी, जो बदबू आती थी वो नहीं आएगी। क्योंकि गर्मियों में सबसे बड़ी बात होती है डस्टबिन से बदबू आना। तो गर्मियों में इस टिप को ट्राई करिए, आपकी बहुत बड़ी समस्या ख़त्म होगी। I hope आपको मेरी ये छोटी सी टिप पसंद आई होगी। तो चलिए देखते हैं दूसरी यूजफुल टिप। दूसरी टिप चने को लेकर है। मैंने रात भर इस पानी में चने को सोक किया है। कुछ लोगों की समस्या होती है कि वो जब चना खाते हैं तो उन्हें फ्लोटिंग होती है, गैस बनता है और इससे एसिडिटी होती है। तो जब भी आप चने को भिगोइए तो आप पहले इस चने को इस पानी से निकाल लीजिए। इस पानी का आप इस्तेमाल मत करिए, इसे आप फेंक दीजिए। चने को पहले आप किसी दूसरे बर्तन में छान लीजिए या फिर कुकर में जिसमें आपको बनाना है उसमें आप छान लीजिए और इसमें आप दूसरे पानी का इस्तेमाल करिए। और जब भी आप चने बनाएं तो उसमें आप हींग का ज़रूर इस्तेमाल करें। इस तरह से जब आप चने को बनाएंगे तो ना आपको गैस बनेगी, ना ही एसिडिटी होगी और ना ही फ्लोटिंग होगी। है तो ये बहुत छोटी सी टिप मगर बहुत ही काम की है। I hope आपको ये टिप पसंद आई होगी। दूसरी टिप है ब्रेड को लेकर। दोस्तों, जब हम ब्रेड लाते हैं तो आप देखते होंगे ये एक से दो दिन में ही सूखने लगती है। वैसे तो हमें ब्रेड उसके एक्सपायरी होने से पहले ख़त्म कर लेना चाहिए। ब्रेड आपका बिल्कुल सॉफ्ट सॉफ्ट सा रहे उसके लिए मैं आपके साथ एक छोटी सी टिप शेयर कर रही हूँ।
जिससे आपका ब्रेड जितने भी दिन रहेगा बिल्कुल सॉफ्ट रहेगा। इसके लिए आप ले लीजिए हरे धनिए की डंडी और इसे आप ब्रेड में डाल दीजिए। अगर आपके पास हरे धनिए की डंडी नहीं है तो आप कोई भी हरी सब्जी ले सकते हैं, जैसे तुरई, परवल, कोई भी सब्जी ले सकते हैं और उसके छिलके को पील करके आप ब्रेड के अंदर डाल दीजिए और उसके बाद ब्रेड को बंद कर दीजिए। आप चाहें तो इसमें रबड़ लगा सकते हैं या फिर पॉलीथीन को तिरछा कट करके दोनों छोर को पकड़कर इस तरह से गांठ लगा दीजिए। इससे ब्रेड में एयर नहीं जाएगी और ना ही कोई इंसेक्ट इसके अंदर जाएगा। और हरे धनिए की डंडी की वजह से ये ब्रेड काफ़ी लंबे समय तक बिल्कुल सॉफ्ट बना रहेगा। I hope आपको मेरी ये छोटी सी टिप पसंद आई होगी। तो चलिए देखते हैं दूसरी यूजफुल टिप। दूसरी टिप हमारी सिलेंडर को लेकर है। दोस्तों, जब हमें पता करना होता है कि हमारे सिलेंडर में कितना गैस बचा हुआ है तो कुछ लोग क्या करते हैं, सिलेंडर को हिलाते डुलाते हैं और इसे उठाकर इसका वज़न देखते हैं, मगर ये बहुत ही गलत तरीका है। इस तरह से हमें अपने सिलेंडर से गैस का पता नहीं करना चाहिए, ये काफ़ी ख़तरनाक तरीका है। तो मैं आपको इसके लिए एक बेहद ही छोटी सी टिप बता रही हूँ, जिससे आपको सिलेंडर को हिलाना डुलाना भी नहीं पड़ेगा और आपको पता चल जाएगा कि सिलेंडर में कितनी गैस बची है। तो इसके लिए आप एक कपड़े को भिगो लीजिए और कपड़े से पूरे सिलेंडर को अच्छी तरह से पोंछ लीजिए। पोंछने के बाद आप इसे इसी तरह से थोड़ी देर के लिए छोड़ दीजिए। थोड़ी देर बाद जब आप सिलेंडर को देखेंगे तो आपको खुद ही पता चल जाएगा कि सिलेंडर में कितना गैस बचा हुआ है। जितना सिलेंडर में गैस होगा उस हिस्से का पानी नहीं सूखा होगा और जहां पर सिलेंडर खाली होगा उस जगह का पानी सूख गया होगा। तो मेरे सिलेंडर में आधा गैस बचा हुआ है। मैं इसी तरीके से पता करती हूँ कि मेरे सिलेंडर में कितना गैस बचा हुआ है। तो आप इसे हिलाने डुलाने या उठाने की बजाय इस छोटी सी टिप को ट्राई करिए, इससे आप किसी भी खतरे को होने से बचा सकते हैं। I hope आपको ये टिप पसंद आई होगी। तो चलिए देखते हैं दूसरी यूजफुल टिप। अक्सर हमारे घर पे ये वाले दाग जो होते हैं ये सिलेंडर की वजह से होते हैं। हम जहाँ पर भी सिलेंडर रखते हैं इस तरह के दाग बन जाते हैं और इसे छुड़ाना मतलब बहुत ज़्यादा मेहनत का काम, मगर ये दाग ही ना बने तो कितना अच्छा होगा। तो हमें क्या करना है, सिलेंडर को सही तरीके से रखना है। आपको पता ही होगा कि इसका जो स्टैंड मिलता है वो हर किसी के पास नहीं होता है और अब से आपको अलग से स्टैंड खरीदने की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी, क्योंकि हम यहाँ पर पुरानी चूड़ियों का यूज़ करेंगे। एक ऐसा जुगाड़ लगाएंगे जिससे हमारा सिलेंडर भी सही रहेगा और साथ ही जो जंग के दाग हैं वो भी नहीं लगेंगे। तो मैं यहाँ पर रख रही हूँ जो मेरे पास पुरानी मेटल की बैंगल्स है जिसका मैं यूज़ नहीं करती हूँ। तो जैसे ही हमारे पास छोटी बैंगल्स होती है हम उसे फेंक देते हैं और इधर-उधर कर देते हैं। तो इन चूड़ियों को हमें बिल्कुल भी नहीं फेंकना है। चार से पाँच बैंगल्स हमें यहाँ पर ले लेनी है और इसे हमें सिलेंडर के नीचे रख देना है। इस काम को करने के लिए आपको किसी की हेल्प ले लेनी चाहिए, क्योंकि भरा हुआ सिलेंडर उठाना थोड़ा दिक्कत का काम होता है, इससे रिस्क भी हो सकता है।
तो इस तरीके से आप इसे इसके नीचे रख दीजिए और जहाँ पर भी सिलेंडर को सेट करना है वहाँ पर आप इसे सेट कर दीजिए।
आपको।
इस तरह से रखने पर जहाँ पर भी आप रखेंगे वहाँ पर जंग का दाग नहीं पड़ेगा और सिलेंडर भी आपका बिल्कुल सेफ रहेगा। I hope आपको मेरी ये छोटी सी टिप पसंद आई होगी। तो चलिए देखते हैं दूसरी यूजफुल टिप। दोस्तों, जब हम सब्जी काटते हैं तो उसके छिलके को हम काट कर डस्टबिन में फेंक देते हैं, मगर इसे हमें फेंकना नहीं चाहिए, ये हमारे बहुत ही काम आने वाली है। देखिए, मैंने सब्जी के छिलकों को एक जगह इकट्ठा कर लिया है। इसे हम एक जगह इकट्ठा करने के बाद इसमें हम पानी डाल देंगे और इस पानी को हम रात भर इसी तरह से रहने देंगे। आप इस पानी को एक से दो दिन इसी तरह से रहने दीजिए। उसके बाद आप इसे स्टैंड करके पानी को निकाल लीजिए और छिलकों को आप फेंक दीजिए। इस पानी का इस्तेमाल आप अपने पेड़ पौधों में करिए, इससे आपके पेड़ पौधों की ग्रोथ बहुत ही अच्छी हो जाएगी। और जिन पौधों में फूल नहीं आ रहे हैं उन पौधों में आप देखेंगे कि कितने ढेर सारे फूल आना शुरू हो गए हैं। ये मेरी आजमाई हुई टिप है, आप इसे एक बार ट्राई करके ज़रूर देखिएगा, आपको भी ये टिप बहुत ही पसंद आने वाली है। तो चलिए देखते हैं दूसरी यूजफुल टिप। दोस्तों, जब हम गर्मियों में रोटी बनाकर कैसरोल में रख देते हैं तो आप देखते होंगे कुछ ही घंटों बाद रोटी में से स्मेल आने लगती है। ये प्रॉब्लम ठंडी में नहीं होती है, गर्मियों में ये प्रॉब्लम काफ़ी ज़्यादा होती है और फिर उस रोटी को खाना कोई पसंद नहीं करता है। तो मैं आपके साथ एक छोटी सी टिप शेयर कर रही हूँ जिससे गर्मियों में भी आपकी रोटी काफ़ी लंबे समय तक ताज़ी बनी रहेगी, उसमें से कोई भी स्मेल नहीं आएगी। तो जैसे आप रोटी बनाते हैं उस तरह से आप रोटी को बनाकर कैसरोल में रख दीजिए और उसमें आप एक या दो चम्मच लगा दीजिए। उसके बाद आप ढक्कन को रख दीजिए। इस तरह से कैसरोल में एयर जाती रहेगी और रोटी आपकी लंबे समय तक ख़राब नहीं होगी। I hope आपको ये छोटी सी टिप पसंद आई होगी। आपको मेरी कौन सी टिप सबसे ज़्यादा अच्छी लगी मुझे कमेंट बॉक्स पर ज़रूर बताइएगा। Thanks for watching.